Hello friends, tasty food with Utkarsha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं उत्कर्षा और आज मैं आपको बनाने सिखा रही हूं soya chaap stick. Soya chaap की स्टिक जो है वो protein से भरी हुई है, काफ़ी हेल्दी है। तो इस स्टिक को आप घर पर बना के लंबे टाइम के लिए फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं और इससे आप कढ़ी बना सकते हैं, सोया मलाई Soya chaap बना सकते हैं, K F C style crispy soya chaap बना सकते हैं और तंदूरी Soya chaap भी बना सकते हैं, जो काफ़ी हेल्दी है, ये protein से भरी हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को घर पर बनाना। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें चाहिए सोयाबीन की दाल। सोयाबीन की दाल को मैंने ओवरनाइट पानी में भिगो कर रखा और वो इस तरीके से फूल कर बड़ी हो गई है। इस तरह से दाल होती है छोटी साइज़ में और फूल कर ये इस तरीके से बड़ी हो गई है। ये लोबिया नहीं है तो आप देख लें, ये सोयाबीन की दाल होती है जिसे मैंने हाफ कप लिया था और पानी में भिगो कर रखा। सोया चंक्स भी चाहिए, ये इसे भी मैंने हाफ कप लिया है। मैदा ज़रूरत के अनुसार, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ये कुछ आइसक्रीम की स्टिक्स हैं जिसमें हमें स्टिक्स बनानी है। सबसे पहले हम पानी को बॉईल कर लेंगे और उसमें हाफ कप सोया चंक्स जो मैंने लिया है उसे हम डाल देंगे और इसे सॉफ्ट होने तक पानी में पाँच मिनट के लिए हम इसमें पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसे पानी से निकाल करके ठंडे पानी से धो लेंगे। ये देखिए मैंने इसे पानी से निकाल लिया है, ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो गई है और इसे मैंने ठंडे पानी से धो लिया है। और अब हमें इसे इसका पेस्ट बनाना है। सबसे पहले हम दाल का पेस्ट बना लेंगे, सोयाबीन की दाल का। ये देखिए मैंने दाल और सोयाबीन दोनों को पीस कर पेस्ट बना लिया है, दोनों को अलग अलग। अब इसमें जब हमें पेस्ट बनाना है तो आप कोशिश करें कि इसमें पानी नहीं डालें, ज़रूरत पड़े तो थोड़े से पानी डालकर ही इसका पेस्ट बनाएं, बाकी पानी डालने ज़्यादा पानी नहीं डालने हैं हमें इसमें। इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, करीब वन फोर्थ टीस्पून। अब हम थोड़ी थोड़ी मात्रा में मैदा लेंगे और इसे आटा तैयार करेंगे। यहाँ पे करीब डेढ़ कप मैदा मैंने यूज़ किया है। ये काफ़ी स्टिकी होती है तो इसमें हमें पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं है, पानी की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। तो थोड़ी थोड़ी मात्रा में मैदा डालें इसमें और इसे आटा तैयार करें। इसे हमें सॉफ्ट नहीं गूँथना और ना ही हार्ड, मीडियम ही रखना है। ये देखिए आटा हमारे बिल्कुल रेडी हो गई है और ये बहुत सॉफ्ट भी नहीं है और ना ही बहुत हार्ड है। इस तरीके से ये आटा हमारी रेडी है। इसे एक बार हम मिला लेंगे हाथों से और फिर अब इसे हमें बेल कर इसकी स्टिक्स तैयार करनी है। सबसे पहले मैदे से डस्ट कर लें और इस तरीके से एक बॉल बना करके इसे हमें बेलनी है। इसे ज़रूरी नहीं है कि आप गोल बेलें, किसी भी शेप में बेलें, लेकिन लंबे लंबे स्ट्रिप्स में हमें इसे काटनी है।
सबसे पहले हम क्या करेंगे, बेल कर इसे किनारे से पहले छोटी स्ट्रिप निकलेगी तो हम पहले किनारे से कट करके उसे निकाल देंगे और उसे आटे में मिला के वापस से उसकी लोई बनाकर इस तरीके से स्टिक बनाएंगे। साइड से हम इस तरीके से कट कर लेंगे ताकि लंबी लंबी स्ट्रिप हमारी निकल सके। अब हमें इसे कट करनी है लंबी लंबी, देख लें इस तरीके से। इस तरीके से हम कट कर लेंगे और अब एक स्टिक उठाएंगे और उसमें इस तरीके से फोल्ड करेंगे। आप देख लें एक बार, ये उठाया और इस तरीके से इस पर हमें चिपका देने हैं। इसे थोड़ी प्रेस कर दें और इस तरीके से थोड़ी थोड़ी करके नीचे करते जाएं, नीचे की ओर। और ये एक स्टिक जो है हमारी तैयार हो गई है। आप चाहें तो इसमें इस तरीके से भी छोड़ सकते हैं या फिर एक और स्ट्रिप इसमें लपेट सकते हैं, या फिर एक स्टिक में आप एक ही लपेटें या फिर दो भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दो कर रही हूँ। इसे हल्के हाथों से प्रेस करके दबा दें और नीचे की ओर इस तरीके से फोल्ड करते जाएं, नीचे की ओर करते जाएं और लास्ट वाले को भी प्रेस करके दबा दें। तो इस तरीके से एक स्टिक हमारी तैयार हो गई है। इसी प्रोसेस से मैं एक और करके दिखा रही हूँ आपको। ऐसे हम उठाएंगे, इसे इसे प्रेस करके इसे चिपका लेंगे और इस तरीके से नीचे की ओर करते जाएंगे और ये एक फोल्ड करते जाएंगे नीचे की ओर, और जो लास्ट में बचेगी उसे भी हम प्रेस करके इसमें दबा लेंगे। तो इस तरीके से आप या तो फिर एक स्टिक तैयार करें या फिर एक में दो रिबन फोल्ड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारे हम सभी स्टिक को तैयार कर लेंगे, Soya chaap की स्टिक को। ये Soya chaap की स्टिक को मैंने फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। अब हमें इसे पकाने हैं पानी में। पानी को हम पहले बॉईल कर लेंगे। जब पानी बॉईल हो जाए तो उसमें हम एक एक करके स्टिक को डाल देंगे और ये पहले तो है पानी के तले पे जाकर बैठ जाएगी, इसे हमें बिल्कुल टच नहीं करना, हिलाना नहीं है। दो मिनट के बाद ये ऊपर आनी शुरू हो जाएगी, पानी पे तले से ऊपर आने लगेगी। तब इसे एक बार एक स्पून से थोड़ा हिला दें, टच कर लें और इसे करीब हमें दस मिनट तक पानी में पकने देना है। दस मिनट के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसे फिर हमें पानी ठंडे पानी में इसे निकालना है। दस मिनट हो गए, ये हमारी फूल कर ऊपर भी आ गई है। तो गैस को मैंने बंद कर दिया और इसे हम एक एक स्टिक को ठंडे पानी में इसे निकाल के ठंडे पानी में डालते जाएंगे। पंद्रह मिनट तक हमें इसे ठंडे पानी में डालकर रखने हैं।
पंद्रह मिनट के बाद ही हम ठंडे पानी से इसे निकालेंगे। और ये पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसे निकाल लिया। जब ये पूरी तरीके से ठंडी हो जाए तो आप जिपलॉक बैग में स्टोर करके फ्रीज़र में रख सकते हैं लंबे टाइम के लिए, और जब इच्छा हो तब इसकी रेसिपी आप घर पर बना सकते हैं। ये काफ़ी हेल्दी है, ये protein से भरी हुई है और काफ़ी टेस्टी भी लगती है। तो इस स्टिक को आप घर पर बनाएं, लंबे टाइम के लिए स्टोर भी करें और जब इच्छा हो तो इसकी रेसिपी बनाएं, स्नैक्स आइटम बनाएं, कढ़ी बनाएं, सब्जी बनाएं। देखिए इस तरीके से बनकर हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अगर मेरी इस रेसिपी को आ, अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस रेसिपी मेरी ये रेसिपी तो मेरे इस रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली वालों के साथ। और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जो भी न्यू रेसिपीज़ डालूँ वो आपको मालूम होती रहे। Thank you.